अगस्त 2005 में डेजी, एक बुजुर्ग महिला, अस्पताल के बिस्तर पर पड़ी है और उसके पास बहुत कम समय बचा है। अपने दर्द के बावजूद वह अपनी बेटी कैरोलिन को एक घड़ी बनाने वाले के बारे में बताती है, जिसने प्रथम विश्व युद्ध में अपने बेटे को खोने के बाद 1918 में स्टेशन के लिए एक घड़ी बनाई थी जो खोए हुए सैनिकों को वापस लाने की उम्मीद में पीछे की ओर चलती थी। अनावरण के बाद घड़ीसाज को फिर कभी नहीं देखा गया। फिर डेजी ने कैरोलिन को अपने बैग में Benjamin बटन की एक डायरी से पढ़ने के लिए कहा। 1985 से शुरू होने वाली यह डायरी Benjamin की कहानी का खुलासा करती है। 1918 में प्रथम विश्व युद्ध समाप्त होने के ठीक बाद थॉमस बाहर जश्न मना रहा था, अपनी पत्नी के पास गया, जो एक बच्चे को जन्म देते समय मर जाती है। बच्चे की बुजुर्ग शक्ल देखकर भयभीत थॉमस उसे डुबाने के बारे में सोचता है, लेकिन एक पुलिसकर्मी उसे रोक लेता है और बच्चे को घर की सीढ़ियों पर छोड़ देता है। कंबल में लिपटे बच्चे की खोज Queenie को होती है, जो अपने प्रेमी की आपत्तियों के बावजूद उसे अपने पास रखने का फैसला करती है। डॉक्टर ने बच्चे की जांच की, ये देखते हुए कि वह लगभग अंधा है और विभिन्न बीमारियों से पीड़ित है, यह अनुमान लगाते हुए कि वह लंबे समय तक जीवित नहीं रहेगा। Queenie ने बच्चे का नाम Benjamin रखा है और उसे रिटायरमेंट होम के निवासियों से मिलवाया है, जो उसकी शक्ल के बावजूद उसे प्यारा पाते हैं। Benjamin मजबूत हो जाता है और जीवित रहता है, हालांकि वह एक बूढ़े व्यक्ति जैसा दिखता है। बुजुर्गों के बीच रहते हुए उसे अपनी शक्ल सूरत अजीब नहीं लगती और वह दैनिक कार्यों के लिए Queenie पर निर्भर रहता है। वह पढ़ना सीखता है लेकिन व्हीलचेयर तक ही सीमित रहता है। कभी कभी शहर के बच्चों के बारे में उत्सुक रहने वाली Queenie उसे चर्च के दौरे के अलावा अंदर ही रखती है। एक शाम Queenie ने पुजारी से Benjamin को चलने में मदद करने के लिए कहा। बहुत प्रयास और प्रोत्साहन के बाद Benjamin कुछ कदम आगे बढ़ता है, इससे पहले कि पुजारी की अचानक मृत्यु हो जाए। जैसे जैसे समय बीतता है, Benjamin के स्वास्थ्य में सुधार होता है। उसकी मुलाकात पिग्मी से होती है, जो उसे मनोरंजन के लिए बाहर ले जाती है। Benjamin बटन, जो एक बुजुर्ग आदमी की शक्ल में पैदा हुआ था, हर दिन जवान होता जाता है। पिग्मी की कहानियों से मंत्रमुग्ध होकर वह पहली बार स्ट्रीट कार में बैठा। पिग्मी के अपॉइंटमेंट के लिए निकलने से पहले वे झील के किनारे एक पेय साझा करते हैं। आखिरी स्ट्रीट कार छूटने के बाद Benjamin अपनी बैसाखी के सहारे घर चलता है और Queenie की डांट के कारण देर से पहुंचता है। इसके बावजूद वह इस स्मृति को अपने सबसे अच्छे दिनों में से एक के रूप में संजोकर रखता है। 1930 में Benjamin, जो अब बेत का उपयोग कर रहे हैं, एक थैंक्सगिविंग डिनर में शामिल होते हैं जहां उनकी मुलाकात एक किराएदार की पोती डेजी से होती है। हालांकि वे तकनीकी रूप से एक ही उम्र के हैं, फिर भी Benjamin तुरंत उनके प्रति आकर्षित हो जाते हैं। पार्टी के दौरान Queenie ने अपनी गर्भावस्था की घोषणा की, जिससे Benjamin को जलन महसूस हुई।
बाद में डेजी ने Benjamin को अपनी दादी द्वारा बाधित किए गए एक मधुर क्षण को साझा करते हुए अपने कंबल वाले किले में आमंत्रित किया। वर्तमान में कैरोलिन को एहसास होता है कि जर्नल की डेजी उसकी मां है। Queenie के बच्चे के जन्म के बाद पिग्मी शहर छोड़ देती है और Benjamin अकेला महसूस करता है। उनके स्वास्थ्य में प्रतिदिन सुधार होता है, जिससे उन्हें स्वयं स्नान करने और कठिन भोजन खाने की अनुमति मिलती है। एक नया किराएदार उसके बेहतर हाथों का फायदा उठाते हुए उसे पियानो सिखाता है। वह अक्सर गोदी पर जाता है, जहां उसकी मुलाकात कैप्टन माइक से होती है, जो उसे नाव के चौकीदार के रूप में नौकरी की पेशकश करता है। Benjamin को नौकरी पसंद है और वह जल्दी ही माइक से दोस्ती कर लेता है। ये जानकर हैरान कि Benjamin कभी किसी महिला के साथ नहीं रहा। माइक उसे वेश्यालय में ले जाता है। उसकी शक्ल के बावजूद उसकी युवा शक्ति से चकित होकर महिलाओं में से एक उसके साथ रहने के लिए सहमत हो जाती है। सड़क पर थॉमस, उसके पिता, Benjamin को देखते हैं और उसे सवारी की पेशकश करते हैं। वे शराब पीते हैं और बार बंद होने तक बातें करते हैं। फिर थॉमस उसे घर ले जाता है, जहां Queenie उसे फिर से डांटती है। Benjamin को अपना पहला हैंगओवर अनुभव हुआ। बाद में एक किराएदार ने उसके बढ़ते बालों पर टिप्पणी की, जिससे Benjamin को एहसास हुआ कि वह छोटा हो रहा है। डेजी जब भी आती हैं, Benjamin उनके साथ समय बिताते हैं। एक सुबह वह उसे नाव की सवारी पर ले जाता है और एक क्रूज जहाज को करीब से देखने का उसका सपना पूरा करता है। 1936 में 17 साल का महसूस करते हुए Benjamin ने घर छोड़ने का फैसला किया। Queenie को हार्दिक अलविदा कहने के बाद डेजी उससे लिखने का वादा करती है। Benjamin माइक के tugboat दल में शामिल हो जाता है और दुनिया की यात्रा करता है, डेजी को पोस्टकार्ड भेजता है। जैसे जैसे वह नए बंदरगाहों की खोज करता है, वह मजबूत और युवा होता जाता है, जिससे चालक दल के साथ गहरे संबंध बनते हैं जो परिवार की तरह बन जाते हैं। Benjamin को अक्सर डेजी से पत्र मिलते थे, जो न्यूयॉर्क में बैले का अध्ययन कर रही थी। 1941 में उत्तरी रूस पहुंचने पर उनकी नाव को भयंकर बर्फीले तूफान का सामना करना पड़ा। एक स्थानीय बार में Benjamin ने नशे में एक विवाद देखा, जिससे यह निष्कर्ष निकला कि ऐसे दृश्य सार्वभौमिक थे। होटल के एलिवेटर में उनकी मुलाकात एक अंग्रेज महिला एलिजाबेथ से हुई, जो एक जासूस से नाखुश शादी में फंसी हुई थी। ठंडी रूसी रातों ने Benjamin के लिए सोना मुश्किल कर दिया, जिसके कारण एक रात उनकी मुलाकात एलिजाबेथ से हुई। उन्होंने चाय और कहानियां साझा की और हर रात की मुलाकात के साथ उनमें नज़दीकियां बढ़ती गईं। वर्तमान में कैरोलिन को एक पोस्टकार्ड मिला जिसमें Benjamin ने अपने प्यार का इजहार किया था, जिसे स्कूल में प्राप्त करने पर डेजी पर गहरा प्रभाव पड़ा। एलिजाबेथ ने Benjamin को कैवियार और वोडका जैसे नए अनुभवों से परिचित कराया।
19 साल की उम्र में इंग्लिश चैनल में तैरने का अपना सपना साझा किया, जिसे उन्होंने छोड़ दिया। उनकी घनिष्ठता बढ़ी, जिससे उनका पहला चुंबन हुआ और उनके संबंध को प्यार शब्द से रहित रखने का समझौता हुआ। कुछ दिनों के बाद Benjamin ने पाया कि एलिजाबेथ चली गई है और साथ में बिताए गए समय के लिए आभार व्यक्त करते हुए केवल एक नोट छोड़ गई है। द्वितीय विश्व युद्ध के बीच Benjamin ने tugboat पर नई जिम्मेदारियां लीं, जो अब क्षतिग्रस्त जहाजों और स्क्रैप धातु को खींचती थी। एक सैनिक साथी नियुक्त किया गया। Benjamin कहानियों से बंधा हुआ था और अगर वह मर जाता तो उसकी पत्नी के लिए सैनिक के पैसे की जिम्मेदारी उसे सौंपी जाती थी। एक परिवहन जहाज पर टारपीडो हमले के बाद बचाव अभियान के दौरान Benjamin के चालक दल ने दुश्मन की एक पनडुब्बी पर हमला किया और उसे डुबो दिया, हालांकि हताहत हुए बिना नहीं। अगले दिन सहयोगियों द्वारा बचाए गए Benjamin ने समुद्र में एक दुर्लभ हमिंगबर्ड देखा, जो उनके दिवंगत मित्र माइक के उनके प्रति स्नेह की याद दिलाता है। 1945 में अपनी उम्र से अधिक उम्र में Benjamin एक बदली हुई दुनिया के बीच अपने परिवार के साथ फिर से जुड़कर घर लौट आए। अपनी मां के प्रेमी की मृत्यु के बाद Benjamin घर वापस आ गया। वह उसके साथ वापस चला गया और परिचित चेहरों के साथ फिर से जुड़कर बुजुर्ग निवासियों के लिए पियानो बजाना शुरू कर दिया। एक सुबह, जो अब जवान हो चुकी है, अपनी दादी से मिलने गई और पहले तो उसने Benjamin को नहीं पहचाना। जब आखिरकार उसने ऐसा किया तो उसने गर्मजोशी से उसे गले लगाया और संपर्क में न रहने के लिए उसे डांटा। रात के खाने के दौरान उन्हें पुरानी यादें ताज़ा हो गईं, लेकिन Benjamin ने देखा कि उनका जीवन अलग अलग दिशाओं में चला गया था। वह डेजी को धूम्रपान करते देख आश्चर्यचकित रह गया। झील की यात्रा के दौरान डेजी ने अपने नृत्य कौशल का प्रदर्शन किया और अंतरंगता शुरू करने की कोशिश की, लेकिन Benjamin ने उलझन महसूस करते हुए विनम्रता से मना कर दिया। जैसे जैसे समय बीतता गया, Benjamin युवा और स्वस्थ होते गए। एक शाम थॉमस पैर में संक्रमण के कारण बैसाखी के सहारे लड़खड़ाते हुए Benjamin से मिलने आए और अपनी लाइलाज बीमारी के बारे में बताया। उन्होंने एक साथ भोजन किया और बाद में थॉमस ने खुलासा किया कि वह Benjamin के पिता थे। उन्होंने उन्हें एक पारिवारिक तस्वीर दिखाई और बताया कि उनकी मां के साथ क्या हुआ था। अभिभूत होकर Benjamin ने शुरू में छोड़ दिया, लेकिन बाद में थॉमस के साथ सुधार किया। थॉमस के निधन से पहले झील के किनारे आराम पाया। Queenie के साथ Benjamin ने अपने जीवन में Queenie के महत्व को पहचानते हुए थॉमस के अंतिम संस्कार में भाग लिया। 1947 में थॉमस की विरासत का उपयोग करते हुए Benjamin ने थिएटर में डेजी के प्रदर्शन से गहराई से प्रभावित होकर न्यूयॉर्क की यात्रा की। शो के बाद वह मंच के पीछे डेजी से मिले, लेकिन उसने अजीब तरह से उसके रात्रिभोज के निमंत्रण को अस्वीकार कर दिया।
और इसके बजाय अपने दोस्तों के साथ एक डांस क्लब में जाने का विकल्प चुना। डेजी को उसके नए प्रेमी के साथ देखकर Benjamin को परेशानी हुई और वह अचानक चला गया। डेजी ने बाद में स्पष्ट किया कि वह Benjamin के लिए अपना जीवन नहीं रोक सकती, जिससे उन्हें उनका निर्णय स्वीकार करना पड़ा। वर्तमान में डेजी ने Benjamin की यात्रा के दौरान अपनी आत्मकेंद्रितता को खेदपूर्वक स्वीकार किया और अपनी उपलब्धियों को साझा किया, जिसमें बोल के साथ नृत्य करने के लिए आमंत्रित पहली अमेरिकी होना भी शामिल था। Benjamin डेजी के बारे में कभी नहीं भूले, लेकिन उन्होंने विभिन्न महिलाओं के साथ जीवंत रातों का आनंद लेना जारी रखा और अकेले सवारी का आनंद लेते हुए बाइक चलाना शुरू कर दिया। 1962 में डेजी ने Queenie की जगह पर Benjamin को आश्चर्यचकित कर दिया। वे गर्मजोशी से गले मिले, आखिरकार एक अंतरंग क्षण साझा करने से पहले जहां उनकी समान उम्र ने इसे स्वाभाविक बना दिया। वे एक साथ यात्रा करने लगे, एक दूसरे की संगति का आनंद लेते हुए एक संतुष्टिदायक जीवन जीने लगे। घर लौटने पर Queenie के निधन के बारे में जानकर Benjamin टूट गए। वे उसके अंतिम संस्कार में शामिल हुए, उसे अंतिम विदाई दी और उन्हें नई शुरुआत करने के लिए प्रेरित किया। Benjamin ने थॉमस का घर बेच दिया और एक डुप्लेक्स खरीदा। एक साथ जीवन बिताने का आनंद लिया। उन्होंने खुशी खुशी टीवी पर बीटल्स को देखा और अपने भौतिक चिकित्सक पड़ोसी के साथ घुल मिल गए। डेजी ने तैराकी शुरू करने की सलाह का पालन किया, लेकिन दूसरों की पूर्णता से निराश हो गईं। फिर भी Benjamin ने उनका समर्थन किया। आत्मदया पर काबू पाते हुए उन्होंने एक नृत्य स्टूडियो खोला और युवा लड़कियों को सिखाया। स्टूडियो की यात्रा के दौरान डेजी ने खुलासा किया कि वह गर्भवती थी। हालांकि Benjamin को अपनी बढ़ती उम्र के कारण परेशानी महसूस हो रही थी। एक रात्रिभोज में उन्होंने देखा कि एलिजाबेथ, जो अब 68 वर्ष की हो चुकी हैं, इंग्लिश चैनल तैरने वाली सबसे उम्रदराज महिला बन गई हैं। बाद में डेजी ने कैरोलिन को जन्म दिया, जिसका नाम Benjamin की जन्मदात्री मां के नाम पर रखा गया। वर्तमान में कैरोलिन को एहसास हुआ कि Benjamin उसके जैविक पिता थे और डेजी ने कैरोलिन को परेशान करते हुए उसके बाद दूसरी शादी कर ली थी। अपनी बढ़ती उम्र के बारे में चिंतित होकर Benjamin ने छोड़ने का फैसला किया। वह चाहते थे कि कैरोलिन को एक उचित पिता जैसा दर्जा मिले। डेजी के विरोध के बावजूद कैरोलिन के पहले जन्मदिन के बाद एक रात Benjamin चुपचाप चले गए। कैरोलिन को Benjamin के हर जन्मदिन के लिए पोस्टकार्ड मिले, जिसमें उनकी अनुपस्थिति के लिए माफ़ी मांगी गई थी। जीवन का भरपूर आनंद लेने के लिए Benjamin ने वैश्विक यात्राएं शुरू की और विभिन्न विषम नौकरियां अपनाईं। एक रात युवा दिख रहे Benjamin ने डांस स्टूडियो का दौरा किया। डेजी ने उसका परिचय कैरोलिन के पुराने दोस्त के रूप में कराया, जो उसे नहीं पहचानती थी। उनके क्षण में डेजी के पति ने बाधा डाली, जिसने तनाव महसूस किया और कैरोलिन को दूर ले गया। डेजी ने स्वीकार किया कि Benjamin सही थे, वह दो किशोरों का पालन पोषण नहीं कर सकी। आंसुओं के साथ उसने Benjamin को संभवतः आखिरी बार विदाई दी।
Daisy Benjamin से उसके होटल में मिलने जाती है और वे आखिरी रात एक साथ बिताते हैं। वर्तमान में कैरोलिन को उस रात Benjamin से हुई मुलाकात याद है। तूफान कैटरीना के आने के साथ कैरोलिन ने अपनी मरणासन्न मां डेजी के साथ रहने का विकल्प चुना। डेजी कहानी जारी रखती है। कैरोलिन के सौतेले पिता की मृत्यु के बाद उसे बाल सुरक्षा सेवाओं से एक कॉल आती है। उन्होंने Benjamin को New Orleans की एक परित्यक्त इमारत में रहते हुए पाया, जिसमें अब मनोभ्रंश के लक्षण दिखाई दे रहे थे। डेजी उसकी देखभाल के लिए सेवानिवृत्ति गृह में चली जाती है क्योंकि वह फिर से एक बच्चे में बदल जाता है और अंततः एक बच्चे में बदल जाता है। Benjamin के लिए बात करना और चलना भूल जाना कठिन होता जा रहा है। 2003 में बेबी Benjamin मरने से पहले डेजी को आखिरी बार देखता है। जैसे ही तूफान बढ़ता है, डेजी खिड़की पर एक चिड़ियों को देखती है। अलविदा Benjamin कहती है और मर जाती है। तूफान से आया बाढ़ का पानी तहखाने में छिपी पुरानी घड़ी तक पहुंच जाता है।